ग्रीष्मकालीन अवकाश में भी नव साक्षरता मिशन कार्यक्रम में लगाई शिक्षकों की ड्यूटी, विरोध शुरू। नव साक्षरता मिशन कार्यक्रम जुलाई 2022 से चल रहा है। इसमें शिक्षकों को ही सहभागिता सुनिश्चित की गई है। अभी हाल ही में कुछ जिलों से नव साक्षरता मिशन कार्यक्रम के तहत ग्रीष्म अवकाश में भी कार्य करने के आदेश दिए गए हैं। शेष जिला के आदेश भी जल्द जारी किए जाने की संभावना है। यह आदेश जिला शिक्षा केंद्र के माध्यम से जारी हो रहे हैं। गुरुवार को मध्य प्रदेश शिक्षक कांग्रेस प्रताध्यक्ष सक्सेना ने मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, स्कूल शिक्षा मंत्री इंदर सिंह परमार और प्रमुख सचिव स्कूल शिक्षा को पत्र लिखा है। पत्र में कहा है कि जारी आदेश में कालीन अवकाश का भी स्पष्ट उल्लेख है। इस अवधि में शिक्षकों को वार्ड बाम बसाहट में असाक्षर व्यक्तियों को चिन्हित किया जाना है, उनका पंजीयन कराया जाएगा। यानी हर रोज ग्रीष्मकालीन अवकाश में भी साक्षरता मिशन कार्यक्रम का कार्य किया जाना है। उनका कहना है कि यह विना है कि एक तरफ मध्य प्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग ग्रीष्मकालीन अवकाश नई से 9 जून तक घोषित कर दिए गए हैं, वहीं दूसरी तरफ शिक्षकों की ड्यूटी साक्षरता कार्यक्रम में लगाई गई है। यदि मध्य प्रदेश शासन को शिक्षकों से यही कार्य कराना था तो फिर कालीन अवकाश घोषित क्यों किए गए हैं? समकालीन के दक्षक कर्मचारी ड्यूटी करे, ये न्याय संगत नहीं है। इस प्रकार की अपडेट जानकारी के लिए हमारे चैनल से जुड़े। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज पहले सब्सक्राइब कर ले और पास में जो बेल आइकन है उसे ऑल पर सेट कर दे। धन्यवाद।